कि अभी हाल ही में सबको मालूम ही होगा कि चार लोग जिनके जिन्दवी हवा उड़ गई एक कंटेनर से गाड़ियां टकरा गई और उन्हीं को समर्पित करते हुए उन्हीं को नहीं हम अपने देश के उन सारे इवाओं को समर्पित करते हुए कर्णतर सुनाने जा रहे हैं जो अपने आप की ना समझी और वेवकूफी के कारण सवनक दुखटना में आये दिन अपनी जान को जवा देते हैं और उन्हीं को समर्पित एक कंटा जो आपनों के सामने हम प्रस्तुत करना चाहते हैं अगर अच्छा लाइगा ता पर ताली जोड़ से बज़ेगा लास् जिन्दगी इतनी आसान क्यों खुद के लिए मौत का पैगाम क्यों क्या सौदा करके आयत है पर लोक से क्या सौदा करके आयत है पर लोक से इस लोक में आकर अपनी जान गवाई क्यों अपने सपनों को पाकर इस जीवन में अपने सपनों को पाकर इस जीवन में सपनों को पूरा करने से पहले ही जवानी में ही अपनी जान गवाद करें जिन्दगी इतनी आसान क्यों खुद के लिए मौत का पैगाम क्यों अपने माता-पिता के गम के आसु को मिटाने इस भरा पर जिन्दग क्यों नहीं बच पाया तो क्यों नहीं बच पाया है कि लोग संजते हैं कि आरें तो सड़क मेरा है सड़क आपका थोड़ी है सड़क तो पुरा देश के लिए सरकार ने बढ़ाया है लेकिन उसकी पुछ नियम कानून है तो जब सड़क है सरकार की मेरा कहना है कि जब सड़क है सरकार की नियम कानून है संसार की किस अधिकार और हक से सरकार की सड़क को अपना समझकर नियम कानून की धजिया उड़ाकर उस पर अपनी गाड़ी की इतनी रफ्तार बढ़ाईकिन 1 जवानी में अगे सुनिए आणरोग की जैन गवाई क्यूं अगे सुनिए कि देए कि अपने गवाय को तों में से उसके बाद आप देखियों होता क्या है कि अपनी जान गवाया तो गवाया अपनी जान गवाया तो गवाया अपनी जान गवाया तो गवाया औरों की जान गवायी क्यों अपनी जान गवाया तो गवाया औरों की जान गवायी क्यों बोलो जिन्दगी इतनी आसान क्यों जिन्दगी इतनी आसान क्यों खुद के लिए म अपनी बेवकूपी ना समझी की वज़ासे अपनी गारी को इतना राइज चराते हैं जैसे लागा कि ना नेरा जीमन अपना है ना किसी और का जीमन उसका है अब यह ची तो गलत है ना अजततो पर गपण है ना किसी और खी खीग में अब और को अची की और ह्गा जीमन उसका है